तो दोस्तों, जैसा कि आपने पिछले वीडियो में देखा कि किसी भी कंपनी के शेयर्स को Groww app की मदद से बाय और सेल कैसे करते हैं, आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप mutual fund में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं।
तो इसके लिए सबसे पहले मैं Groww एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ। इसके बाद आप यहाँ पर Groww पिन या फिर फिंगरप्रिंट इंटर करके आप यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। तो यहाँ पर चलिए मैं फिंगरप्रिंट इंटर करके लॉगिन कर लेता हूँ। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं मैं Groww के होम पेज में आ गया हूँ। अभी आपको सिंपली यहाँ पर राइट कॉर्नर में अपने लोगो पर क्लिक कर लेना है और यहाँ पर मैं आपको पहले बैलेंस दिखा देता हूँ कि मेरे पास कितना है, पाँच हज़ार चार सौ दो रुपये है, ठीक है। तो मुझे पाँच हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट करना है mutual fund में, तो बैक कर लेता हूँ। और यहाँ पर नीचे की तरफ आप देख सकते हैं स्टॉक्स, mutual fund और गोल्ड, तीनों ऑप्शन है। तो यहाँ पर आप mutual fund में यहाँ पर invest करेंगे और यहाँ से गोल्ड में भी। तो आज के इस वीडियो में मैं mutual fund में invest करने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ से मैं आपको इसके डैशबोर्ड को समझा देता हूँ। सॉरी, पहले डैशबोर्ड आप यहाँ पर देख लीजिए। ये है मेरा डैशबोर्ड। अभी एक ऑर्डर प्लेस अभी प्रोग्रेस में है। तो चलिए अब एक्सप्लोर में मैं आपको समझा देता हूँ कि यहाँ पर क्या-क्या आपको मिलता है। तो सबसे ऊपर में आपको यहाँ पर पॉपुलर फंड्स मिल जाएंगे जो कि पॉपुलर है mutual fund में। यहाँ पर ऑल mutual fund में क्लिक करके आप यहाँ से मोस्ट पॉपुलर जो mutual fund है वो यहाँ पर से देख सकते हैं। इसके बाद नीचे आपको यहाँ पर कलेक्शंस मिल जाएगा mutual fund का। अगर आप हाई रिटर्न्स वाले mutual fund चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करके देख सकते हैं। हाई रिटर्न मतलब हाई रिस्क भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर हाई रिटर्न वाले देखेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे mutual fund मिल जाएंगे हाई रिटर्न के। यहाँ पर टैक्स सेविंग mutual fund आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। और ये है बेटर देन एफडी, यानी कि जो आप बैंक में एफडी कराते हैं सात परसेंट छः परसेंट, उससे अच्छा है ये mutual fund, ठीक है। तो ये है better than FD. Top companies के mutual fund ये हैं। और ये है एसआईपी जो कि आप पाँच सौ रुपये से स्टार्ट कर सकते हैं। तो अगर आपको एसआईपी नहीं पता तो किसी वीडियो में आगे बता दूंगा। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं सेक्टर बीट्स पर है बहुत सारे mutual fund, तो आप इनमें भी कर सकते हैं। और नीचे की तरफ आपको यहाँ पर क्विक एक्सेस में कुछ mutual fund मिल जाएंगे, इन सबको मत देखिए। और नीचे की तरफ चलते हैं और क्या-क्या है आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये है मेरा वॉच लिस्ट जिसमें मैंने ऐड किया हुआ है ये सब mutual funds को जो कि मुझे पसंद है। और चलिए ऊपर की तरफ चलते हैं और यहाँ पर मैं जो भी mutual fund को बाय करना चाहता हूँ यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ सबसे पहले। तो मेरे को क्वांट का mutual fund चाहिए, क्वांट यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ और मुझे क्वांट में एक्टिव फंड चाहिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक्टिव फंड आ गया है क्वांट का, इस पर क्लिक किया और यहाँ पर आप क्वांट का देख सकते हैं ग्राफ कुछ इस तरह से है और बाकी डिटेल्स आप यहाँ पर से देख सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर दो तरह से invest कर सकते हैं, वन टाइम और मंथली एसआईपी।
तो मैं यहाँ पर वन टाइम करने वाला हूँ क्योंकि मेरे पास पाँच हज़ार रुपये ही हैं। तो यहाँ पर वन टाइम पर क्लिक किया और यहाँ पर अमाउंट इंटर कर लिया। आप यहाँ पर mutual fund में मिनिमम, मतलब सभी में नहीं बल्कि इसमें मिनिमम पाँच हज़ार रुपये invest करना ही पड़ेगा। तो पाँच हज़ार रुपये इंटर किया और इसके बाद इन्वेस्ट नाउ पर क्लिक करूँगा क्योंकि मेरे वॉलेट में बैलेंस है। अगर वॉलेट में बैलेंस नहीं है तो पहले वॉलेट में बैलेंस ऐड कर लीजिए। तो चलिए मैं इन्वेस्ट नाउ पर क्लिक कर देता हूँ सिंपली। और अब आप यहाँ पर देख सकते हैं process में हमारा ऑर्डर, और हमारा ऑर्डर यहाँ पर प्लेस हो गया है, सक्सेस हो गया है। अब आप यहाँ पर ट्रैक ऑर्डर पर क्लिक करके अपना ऑर्डर ट्रैक कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पेमेंट कंफर्मेशन हो गया है और Groww की तरफ से ऑर्डर प्लेस हो गया है। अब आपको mutual fund की तरफ से एक्सेप्ट होना बाकी है। तो ऑर्डर mutual fund जब एक्सेप्ट कर लेगा इसके बाद आपको यूनिट अलॉट कर देगा एक दो दिन में। तो आपको दो से तीन दिन वेट करना है। इतना करने के बाद अब मैं आपको अपना खुद का डैशबोर्ड दिखा देता हूँ। तो सिंपली आपको यहाँ पर डैशबोर्ड पर क्लिक कर लेना है और आप यहाँ पर देख सकते हैं मैं डैशबोर्ड में आ गया हूँ। इधर एक्सप्लोर है जिस पर अभी मैं बात आपको बता रहा था, ठीक है। अब मैं डैशबोर्ड पर आता हूँ और यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ कि मैंने आप यहाँ पर देख सकते हैं चार mutual fund में पहले से invest करके रखा हुआ है और यहाँ पर परसेंटेज देख सकते हैं कितना अच्छा खासा रिटर्न यहाँ पर मिल चुका है, बीस परसेंट, नौ परसेंट, सोलह परसेंट। तो इतना अच्छा खासा रिटर्न यहाँ पर mutual fund में देखने को मिला है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने बीस हज़ार टोटल invest किया है और इसका करंट वैल्यू बाईस हज़ार है और दो हज़ार चार सौ लगभग रिटर्न मुझे मिल चुका है mutual fund से। तो चलिए अब मैं आपको अपना ऑर्डर दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वांट का ऑर्डर अभी अभी मैंने किया आपके सामने और एक पराग पारिख का फ्लेक्सी कैप फंड वाला दो दिन पहले किया था। तो यहाँ पर क्वांट का स्टेटस आप यहाँ पर देख सकते हैं ऑर्डर स्टेटस में कि यहाँ पर पेमेंट हो गया है, Groww की तरफ से ऑर्डर प्लेस हो गया है। अब यहाँ पर mutual fund एक्सेप्ट करेगा, इसके बाद आपको यूनिट अलॉट करेगा। तो यहाँ पर पराग पारिख में देख सकते हैं हमको mutual fund ने एक्सेप्ट कर लिया है। अब यूनिट अलॉट होना बाकी है। यहाँ पर आपको डेट भी मिल जाता है बाकायदा कि कब तक आपका यूनिट मिल जाएगा। चलिए बैक कर लेते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टॉक्स, गोल्ड और mutual fund तीनों में आप यहाँ पर invest कर सकते हैं Groww app में। चलिए अब मैं आपको बैलेंस दिखा देता हूँ कितना कट हुआ। तो यहाँ पर सिंपली राइट कॉर्नर में क्लिक करना है अपने लोगों पर और यहाँ पर आप देख सकते हैं मात्र चार सौ दो रुपये बच जाए बचे हैं, जो कि पाँच हज़ार चार सौ दो रुपये पहले थे। तो पाँच हज़ार रुपये मैंने invest कर दिया है mutual fund में।
तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा कि Groww app की मदद से mutual fund में इन्वेस्टमेंट करना कितना आसान है। I hope कि इस video में आपको समझा पाया कि कैसे आपको mutual fund में invest करना है।
अगर आपको फिर भी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर आपने अभी तक अपना डीमेट अकाउंट ओपन नहीं कराया Groww app पर, तो आपको Groww app का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप क्लिक करके डायरेक्टली प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक अपना अकाउंट सेटअप नहीं किया है और अगर आपको अकाउंट सेटअप करना नहीं आता तो आपको आई बटन में उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, जिस वीडियो में मैंने स्टेप बाय स्टेप बताया है कि कैसे आपको Groww app में अपना अकाउंट सेटअप करना है, कैसे अपना डीमेट अकाउंट ओपन करना है, और उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। वीडियो पूरा लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। I hope कि आपकी वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर से मिलते हैं किसी नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।